आज की सबसे पहली और बड़ी खबर, 15 जून के बाद जारी हो सकता है झारखंड बोर्ड मैट्रिक का रिजल्ट। झारखंड बोर्ड की मैट्रिक की परीक्षा मार्च और अप्रैल 2022 में ली गई थी। झारखंड एकेडमिक काउंसिल यानी जैक बोर्ड इस परीक्षा का रिजल्ट 15 जून के बाद किसी भी दिन जारी कर सकता है। इसकी तैयारी युद्ध स्तर पर चल रही है। एग्जाम खत्म होने के बाद से ही परीक्षार्थी रिजल्ट के लिए बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। झारखंड के शिक्षा मंत्री श्री जगन्नाथ महतो ने कहा था कि इस बार परीक्षा परिणाम हर हाल में समय पर जारी कर दिए जाएंगे। अब परीक्षार्थियों की जुबान पर यह सवाल है कि परिणाम कब आएगा। वैसे झारखंड एकेडमिक काउंसिल के अनुसार तैयारी पूरी की जा रही है। जून में 15 तारीख के बाद कभी भी रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। दोस्तों, बेहद बड़ी खबर सामने है। तीसरे चौथे चरण के मतदान की मतगणना होगी आज। झारखंड में पंचायत चुनाव खत्म हो गए हैं। वहीं मतदान खत्म होने के बाद तृतीय और चतुर्थ चरण के मतगणना की प्रक्रिया 30 मई से शुरू हो जाएगी। वहीं मतदान खत्म के बाद तृतीय और चतुर्थ चरण के मतदान की प्रक्रिया आज से शुरू होगी। सभी जिलों के मतगणना केंद्र अलग-अलग बने हुए हैं। मतगणना केंद्रों की सुरक्षा को 3 गुना बढ़ा दिया गया है, जिसमें कई सुरक्षा जवानों को तैनात किया गया है ताकि मतगणना के दौरान किसी भी प्रकार की अप्रिय घटना से आसानी से निपटा जा सके। झारखंड में पंचायत चुनाव खत्म हो चुके हैं, वहीं 30 मई से मतगणना शुरू हो जाएगी। इसी को ध्यान में रखते हुए राज्य में सुरक्षा को 3 गुना कर दिया गया है। बड़ी खबर है, देश में मानसून ने दी दस्तक, इन राज्यों में तेज हवा के साथ बारिश। बड़ी खबर है, मानसून का इंतजार खत्म हो गया है। mosam vibhag के अनुसार दक्षिणी पश्चिमी मानसून ने दस्तक ने जी हां देश में दस्तक दे दी है। भारतीय mosam vibhag ने इसकी पुष्टि की। विभाग की ओर से कहा गया है कि 29 मई को मानसून ने केरल में दस्तक दे दी है, जबकि इसकी शुरुआत सामान्य तौर पर 1 जून से होती है। इस प्रकार मानसून अपने सामान्य समय से 3 दिन पहले ही केरल में पहुंच चुका है। mosam vibhag के अनुसार आने वाले दिनों में मानसून केरल के बाकी इलाकों के साथ-साथ कर्नाटक और महाराष्ट्र की ओर भी बढ़ेगा। बता दें कि मानसून के आने से पहले केरल के अलग-अलग इलाकों में जमकर बारिश हो रही है। mosam vibhag का कहना है कि अगले कुछ दिनों तक केरल में मौसम ऐसा ही रहने की संभावना है। mosam vibhag ने एक पखवाड़े पहले बंगाल की खाड़ी में आए चक्रवात आसानी के आधार पर पूर्वानुमान लगाया था कि इस बार दक्षिण पश्चिम मानसून 27 मई तक केरल तट से टकरा सकता है। हालांकि इसके आने में 2 दिन की देरी हुई।
आधार कार्ड पर जारी एडवाइजरी को सरकार ने लिया वापस। भारत सरकार ने रविवार को आधार कार्ड के लिए एक नियम जारी किया था। इस नियम में था कि अब अपने आधार कार्ड की फोटोकॉपी किसी से शेयर करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। आदेश में मुख्य रूप से कहा था कि आपके आधार कार्ड की फोटोकॉपी शेयर करने या वितरित करने का कोई भी दुरुपयोग कर सकता है। वहीं कुछ ही घंटों में सरकार ने इस एडवाइजरी को वापस ले लिया है। सरकार का कहना है कि इसकी गलत व्याख्या हो सकती है। निर्देश में था कि इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय का बयान ये भी चाहता है कि सत्यापन या दस्तावेजीकरण प्रक्रिया के लिए आधार कार्ड का उपयोग करते समय आप स्मार्ट बने। विज्ञप्ति में यह भी सुझाव दिया गया था कि लोगों को साइबर कैफे में उपलब्ध सार्वजनिक कंप्यूटरों से आधार प्रतियां डाउनलोड करने से बचना चाहिए। फिर भी यदि आप अपने आधार की प्रति प्राप्त करने के लिए इस पद्धति का उपयोग करना चाहते हैं तो सिस्टम से सभी ई प्रतियों को हटाना सुनिश्चित करें, जिसमें रिसाइकल बिन भी शामिल है। बड़ी खबर है, झारखंड हेल्थ डिपार्टमेंट ने जारी की एडवाइजरी। मंकी पॉक्स वायरस को लेकर झारखंड हेल्थ डिपार्टमेंट भी अलर्ट हो गया है। विभाग ने मंकी पॉक्स को लेकर एडवाइजरी जारी करते हुए सभी जिलों के सिविल सर्जन और सर्विलांस ऑफिसर्स को एहतियात बरतने का निर्देश दिया है। सिविल सर्जन को लिखे पत्र में कहा गया है कि अभी तक भारत में मंकी पॉक्स का कोई भी मामला नहीं है, लेकिन जिस तरह से दुनिया के कई देशों में मंकी पॉक्स के मामले मिल रहे हैं, वैसे में भारत में भी इसका मामला मिलने से इनकार नहीं किया जा सकता, क्योंकि अफ्रीकी कंट्री से लोगों की आवाजाही भारत में होती है। ऐसे में बुखार और शरीर पर रैशेज यानी चकत्ते के साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय ट्रैवल हिस्ट्री वाले सस्पेक्टेड लोगों की पहचान जरूरी है। ऐसे लोगों की सैंपल जांच के लिए ICMR, INV, BSL four laboratories Pune भेजे जाने का प्रावधान किया गया है। समान नागरिक संहिता लागू करने की तैयारी में केंद्र सरकार। केंद्र सरकार ने देश के नागरिकों के लिए एक समान नागरिक संहिता कानून लाने के लिए तैयारी शुरू कर दी है। इस कानून का केंद्रीय बिल आने वाले समय में किसी भी समय संसद में पेश किया जा सकता है। परीक्षण के तौर पर उत्तराखंड में इस कानून के बनाने की कवायद शुरू की गई है, जिसमें एक कमेटी का गठन कर दिया गया है। इस कमेटी के लिए ड्राफ्ट निर्देश बिंदु केंद्रीय कानून मंत्रालय ने ही दिए हैं। इससे स्पष्ट है कि कानून का ड्राफ्ट केंद्र सरकार के पास बना हुआ है। खबरों को माने तो राज्यों में बने नागरिक संहिता के कानूनों को बाद में केंद्रीय कानूनों में समाहित कर दिया जाएगा, क्योंकि एक समानता लाने के लिए कानून का केंद्रीय होना जरूरी है। राज्यों में यह कानून को परीक्षण के तौर पर बनवाया जा रहा है।
लागू हुआ एलपीजी सब्सिडी का नया नियम। पिछले महीने वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने बड़ी घोषणा की। पेट्रोल डीजल पर एक्साइज ड्यूटी घटाने के साथ ही एलपीजी सिलेंडर पर सब्सिडी का ऐलान हुआ। सब्सिडी का ऐलान बड़ा है क्योंकि कई महीने में खाते में इसकी आवक बंद है। कोरोना महामारी शुरू होने के साथ ही सरकार ने सब्सिडी रोक दी थी। अब सरकार ने इसे शुरू किया है, लेकिन उज्ज्वला योजना के तहत मिले सिलेंडर पर इससे गरीब और निम्न आय वाले परिवारों को लाभ होगा और उनके खाते में सीधे दो सौ रुपये की सब्सिडी जमा की जाएगी। प्रति सिलेंडर हज़ार रुपये का रेट लगाएं तो उज्ज्वला सिलेंडर की कीमत आठ सौ रुपये के आसपास होगी। महंगाई के खिलाफ कारगर उपाय के तहत सरकार ने यह कदम उठाया है। सरकार के अनुसार एलपीजी सिलेंडर पर मिलने वाली सब्सिडी का लाभ देश के 9 करोड़ से अधिक लाभार्थियों को मिलेगा। देश में एक दिन में कोरोना के सामने आए 2828 नए मामले। देश में एक दिन में कोरोना वायरस संक जी हाँ कोरोना वायरस संक्रमण के 2828 नए मामले सामने आने के बाद संक्रमितों की संख्या बढ़कर चार करोड़ इकतीस लाख तिरपन हजार तैंतालीस हो गई। वहीं उपचाराधीन मरीजों की संख्या बढ़कर सत्रह हजार सतासी पर पहुंच गई है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने यह जानकारी दी। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के रविवार सुबह आठ बजे तक ताज़ा आंकड़ों के अनुसार बीते 24 घंटे में देश में 14 और मरीजों की मौत होने से मृतकों का आंकड़ा बढ़कर पाँच लाख चौबीस हज़ार पाँच सौ छियासी हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया कि उपचाराधीन मरीजों की संख्या कुल मामलों का शून्य दशमलव शून्य चार प्रतिशत है, जबकि संक्रमण से रिकवर होने वालों की राष्ट्रीय दर अंठानवे दशमलव सात चार प्रतिशत है। पिछले 24 घंटे में उपचाराधीन मरीजों की संख्या में सात सौ उन्यासी की वृद्धि हुई है। दोस्तों, बड़ी खबर है, यूजीसी की चेतावनी, बिना मान्यता डिग्री दे रहे कई संस्थान। देश भर में छात्रों को ऐसे शिक्षा संस्थानों के प्रति सचेत रहने को कहा गया है जिनकी डिग्री को आवश्यक मान्यता हासिल नहीं है। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की मान्यता के बिना डिग्री प्रदान करने वाले उच्च शिक्षण संस्थानों की डिग्री नौकरी के लिए भी मान्य नहीं होगी। यूजीसी ने इस संबंध में देश भर के छात्रों को सचेत करने के लिए ऐसी सूचना जारी की है। यूजीसी ने दिल्ली के उच्च, जी हां, एक उच्च शिक्षण संस्थान All India Institute of Public and Physical Health Science को लेकर भी एक ऐसा नोटिस जारी किया है। यूजीसी ने अपने इस नोटिस में छात्रों को ऐसे स्वयंभू संस्थानों में दाखिला न लेने की सलाह दी है।
इसके साथ ही यूजीसी ने देश भर के छात्रों को सचेत करते हुए कहा है कि यूजीसी देश भर में उन संस्थानों पर नज़र रखने के साथ ही कार्रवाई करती है जो फर्जी तरीके से डिग्री कोर्स संचालित कर रहे हैं। गौरतलब है कि पूर्व में भी यूजीसी ने इस प्रकार के विषयों को संज्ञान में लिया है। बीते वर्ष ही यूजीसी ने लगभग 24 ऐसे उच्च शिक्षण संस्थानों की पहचान करते हुए उनके द्वारा दी जा रही डिग्री को अमान्य एवं फर्जी घोषित किया था। साथ ही इस विषय में देश भर के छात्रों को भी सूचित किया गया था। यूजीसी का कहना है कि गलत जानकारी देकर गुमराह करने वाले ऐसे शिक्षण संस्थानों में दाखिला लेने से बचना चाहिए। कोरोना काल में अनाथ हुए बच्चों के खातों में पैसे डाले जाएंगे, पैसे डालेंगे पीएम मोदी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 30 मई को पीएम केयर्स फॉर चिल्ड्रन योजना के तहत लाभ जारी करेंगे। कोरोना महामारी में अपने माता पिता को खो देने वाले स्कूली बच्चों को छात्रवृत्ति स्थानांतरित, जी हां, हस्तांतरित करेंगे। इस दौरान आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत हेल्थ कार्ड की पासबुक बच्चों को सौंपी जाएगी। इस योजना के जरिए अनाथ बच्चों को शिक्षा के माध्यम से सशक्त बनाना है और 23 वर्ष की आयु तक वित्तीय सहायता के साथ आत्मनिर्भर बनाना है। इस योजना के लिए जिला बाल संरक्षण इकाइयों और नागरिक समाज के सदस्यों की सहायता से उपायुक्तों द्वारा बच्चों की पहचान की गई है। इन बच्चों के माता-पिता की मृत्यु के कारण का उचित सत्यापन के बाद PM cares for children portal पर विवरण अपलोड किया गया था। महिला एवं बाल विकास विभाग, डाक विभाग, सामाजिक न्याय और अधिकारिता, शिक्षा, स्वास्थ्य आदि विभागों के सहयोग से योजना के क्रियान्वयन के लिए नोडल विभाग है और जिला स्तर पर उपायुक्त नोडल प्राधिकारी हैं।